Hello everyone, welcome to MM Academy. मैं हूं Shashank Lakhera और इस वीडियो में जो है हम सेट टू देखने वाले हैं, जो हमारा चैप्टर टू, चैप्टर टू जो चल रहा है वैदिक एज का, उसके बारे में जो हम बात करेंगे। तो क्वेश्चन लेवल जो है UPSC और State PSC के लेवल के होंगे और ये जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपको देखने को मिलेंगे। और जल्द से जल्द अगर आपने इस कोर्स को अवेल नहीं किया है तो 12000+ MCQs का जो कोर्स है उसको यहाँ पे अवेल कर लो, क्योंकि इसके बाद दिवाली के बाद जो है मैं यहाँ पे स्पीड जो है बढ़ा दूंगा और बहुत ही ज़्यादा जो क्वेश्चंस हैं, बहुत ही ज़्यादा जो lectures हैं, वीडियोस हैं, वो आपको देखने को मिलेंगे ऐप पे। तो जल्द से जल्द जो है 12000 MCQs में अपने आप को एनरोल कर लो। और ये एक बहुत ही बड़ा कोर्स होगा जिसमें मैं फुल लेंथ कोर्स जो है यहाँ पे कवर करने वाला हूँ। फुल लेंथ जो है यहाँ पे हम MCQs कवर करेंगे चैप्टर वाइज। तो आगे बढ़ते हैं, आपको ऐप को डाउनलोड करना है, आप यहाँ पे MM Academy ऐप को डाउनलोड कर लो। फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है, आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे। फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी जो है डाउनलोड कर सकते हो। आप वेबसाइट भी Visit कर सकते हो, तो the, themmacademy.in, तो ये वेबसाइट है। आप यहाँ पे जो है, अ, फाउंडेशन कोर्स जो है UPSC का वो ले सकते हो। इसके अलावा जो 12000 MCQs का कोर्स है वो आप यहाँ पे ले सकते हो। इसके अलावा अगर आप कोई सिंगल कोर्स लेना चाहते हो, जैसे आप ये 12000 MCQs का ही कोर्स लेना चाहते हो, तो आप जो है ये यहाँ पे ले सकते हो, ठीक है। और ये आप देख सकते हो कि बहुत ही कम प्राइसेस में जो है ये यहाँ पे अवेलेबल है। और ये मेरे बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है, तो आप मुझको जो है फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो और इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, तो जो भी अपडेट है वो टेलीग्राम में भी जो है आपको दे दिए जाएंगे। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, which one of the following is the distinctive features between a Nastik and Astik system in India. तो भारत में नास्तिक और आस्तिक प्रणाली के बीच निम्नलिखित में से कौन सी विशिष्ट विशेषता है? तो ऑप्शन है belief in existence of God, believe in the doctrine of rebirth, believe in the authenticity of the Vedas, believe in the existence of heaven and hell. और हिंदी में अगर हम देते हैं तो ईश्वर में अस्तित्व में विश्वास, पुनर्जन्म के सिद्धांत में विश्वास, वेदों की प्रामाणिकता में विश्वास, स्वर्ग और नर्क में, अ, के अस्तित्व में विश्वास। सो बेसिकली यहाँ पे अगर आप देखोगे तो नास्तिक और आस्तिक में क्या डिफरेंस होता है? नास्तिक वो होता है जो गॉड को नहीं मानता, आस्तिक जो होता है वो भगवान को बहुत पूजा करता है, भगवान को बहुत मानता है कि हाँ भगवान होते हैं, ठीक है। तो बेसिकली अगर आप देखोगे तो इन दोनों में मेन डिफरेंस क्या होगा कि एग्जिस्टिंग, एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड को लेके एक बोलता है कि यहाँ पे गॉड होते हैं, बेसिकली एक बोलता है कि यहाँ पे गॉड होते हैं और एक बोलता है कि नहीं गॉड यहाँ पे नहीं होते, वो भगवान को मानता ही नहीं है। सो बेसिकली इसका सही आंसर होगा ईश्वर में अस्तित्व में विश्वास। तो ये जो है बेसिकली इसका सही आंसर है। तो जो मेन डिफरेंस है वो नास्तिक और आस्तिक में वो यही है। नेक्स्ट अगर हम बात करें न्याय दर्शन वॉज प्रोपोगेटेड बाय, तो न्याय दर्शन एक न्याय सूत्र है। बेसिकली इसको जो प्रोपोगेट किया था वो किसने किया था? तो ये गौतम ने जो है किया हुआ है। तो न्याय सूत्र का जो श्रेय है ये गौतम को जो है दिया जाता है, जो बेसिकली एक प्रिंसिपल ऑथर रहे हैं न्याय सूत्र के। तो कम से कम एटलीस्ट जो है यहाँ पे प्रिंसिपल ऑथर जो है इनको यहाँ पे कहा जाता है न्याय सूत्र का। तो न्याय दर्शन जो है किसने, किसके द्वारा जो है प्रचारित किया गया है? तो ये गौतम के द्वारा जो है प्रचारित किया गया है। नेक्स्ट बात करें the Manu Smriti mainly deals with. तो मनु स्मृति जो है ये है क्या? तो मनु स्मृति मुख्य रूप से किससे संबंधित है? तो ये क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है। तो मनु स्मृति बेसिकली अगर आप देखोगे तो ये जो है यहाँ पे हमको लॉज देखने को मिलते हैं, ठीक है, लॉज जो है कानून, ये जो है यहाँ पे हमको देखने को मिलते हैं। तो मनुस्मृति को मानव धर्मशास्त्र भी कहा जाता है और लॉज ऑफ मनु भी कहा जाता है। तो मनुस्मृति को कितने अध्याय में डिवाइड करके रखा गया है? तो 12 अध्याय जो है यहाँ पे हमको देखने को मिलते हैं और 12 लेसन भी हमको देखने को मिलते हैं। क्वेश्चन ये आ सकता है कि मनु अध्याय या मनु स्मृति को जो है कितने पार्ट्स में डिवाइड करके रखा गया है या कितने लेसन्स जो है हमको देखने को मिलते हैं? तो हमको 12 लेसन्स जो है यहाँ पे देखने को मिलते हैं, ठीक है। और इसके अलावा 4 ब्रॉड थीम्स भी हैं यहाँ पे, ये काफी इंपॉर्टेंट है। तो इस टेक्स्ट में हमको 4 जो मेन थीम है वो भी हमको देखने को यहाँ पे मिलती है। अब वो थीम जो है यहाँ पे क्या है? पहला the creation of the world, कि वर्ल्ड का क्रिएशन हुआ है। सोर्सेज ऑफ धर्म, धर्म के सोर्सेज क्या हैं, ठीक है। और इसके अलावा धर्म ऑफ 4 सोशल क्लासेस, जो 4 क्लासेस हैं, ठीक है, वैश्य है, शूद्र है, क्षत्रिय है, ठीक है, ब्राह्मण है, तो इनको लेके जो है यहाँ पे धर्म भी बताया गया है। इसके अलावा लॉ ऑफ कर्मा भी बताया गया है, रीबर्थ बताया गया और फाइनल लिबरेशन जो है यहाँ पे बताया गया है। सो बेसिकली जो चार सामाजिक वर्ग हैं उनके बारे में बताया गया है। इसके अलावा जो 12 अध्याय हैं या 12 पार्ट में इनको डिवाइड करके रखा गया है। तो कर्म, कानून, पुनर्जन्म और अंतिम मुक्ति जो है यहाँ पे सब कुछ बताया गया है। तो बेसिकली मनुस्मृति जो है किससे डील करती है? तो ये लॉज से जो है यहाँ पे डील करती है। और ये सामाजिक व्यवस्था यानी सोशल ऑर्डर से आप इसको कंफ्यूज बिल्कुल मत कर लेना। इसका सही आंसर जो है यहाँ पे लॉज होने वाला है। नेक्स्ट हम बात करें the religion of early Vedic Aryan was primarily of. तो रिलीजन जो प्रारंभिक वैदिक आर्यन का धर्म मुख्यतः क्या था? तो ये क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है। तो ऑप्शन है bhakti, image worship and yajnas, worship of nature and yajnas, worship of nature and bhakti. तो भक्ति, छवि पूजा और यज्ञ, प्रकृति की पूजा और यज्ञ, या प्रकृति और मुक्ति की पूजा। सो बेसिकली जो अर्ली वैदिक जो आर्यन रहे हैं प्राइमरली अगर आप देखोगे तो ये नेचर की जो है वर्शिप करते थे और यजना जो है मतलब यज्ञ जो है यहाँ पे किया करते थे। तो worship of nature and yajna जो है ये बेसिकली जो रिलीजन जो अर्ली वैदिक आर्यन है ये प्राइमरली जो है इन्हीं से जो है ये बिलोंग करते हैं। तो ये नेचर और यजनास की जो है यहाँ पे वर्शिप किया करते हैं। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें which of the following inscription tells about the movement of Aryan from India, from Iran to India. ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूपीपीएससी में एक बार जो है ये क्वेश्चन आ भी चुका है। तो इंस्क्रिप्शन की अगर हम बात करें, कौन सा वो इंस्क्रिप्शन है निम्नलिखित में से या शिलालेख है जो ईरान से भारत में आर्यन के बेसिकली आर्यन के आने के बारे में जो है यहाँ पे बताता है। तो बेसिकली जो आंदोलन हुआ है, मतलब जो वहाँ से वो यहाँ आए हैं, तो इसके बारे में जो है यहाँ पे बताता है। तो मूवमेंट के बारे में यहाँ पे बताता है, ठीक है, मतलब माइग्रेशन के बारे में यहाँ पे बताता है, ठीक है। तो ये जो है क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछ रहा है। तो ऑप्शन है मनशेरा, शाहबाज गढ़ी, बोगाज कोई और जूनागढ़। तो ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो हिंदी में अगर हम देखते हैं तो मनशेरा है, शाहबाजी गढ़ी है, बोगाज कोई है और जूनागढ़ है। तो पहली बात तो हम ये समझते हैं कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो जो इंस्क्रिप्शन है यहाँ पे बताता है कि ईरान से इंडिया जो है आर्यन आए हैं, उनका मूवमेंट यहाँ पे हुआ है, ये जो है बोगास कोई। तो बोगास कोई जो है इसका सही आंसर होगा, ठीक है। तो बोगास कोई जो है यहाँ पे सही आंसर है, तो ये जो है सही आंसर हो गया। अब अगर हम बात करें कि ये बोगास कोई जो इंस्क्रिप्शन है, ये शिलालेख है, ये हमको कहाँ देखने को मिलेगा, तो ये हमको टर्की में देखने को मिलेगा, ठीक है। और homeland of Aryans, one of the inscription prove that Aryans are from Central Asia. तो आर्यन कहाँ से आए थे भाई? ये सेंट्रल एशिया से यहाँ पे आए थे। तो बोगास कोई जो है इंस्क्रिप्शन है जो 1400 बीसी का हमको देखने को मिलता है, यहाँ पे प्रूव करता है कि ऋग्वेद जो है ये यहाँ पे जो है एग्जिस्टेंस में आया है। इसके अलावा बोगास कोई जो है यहाँ पे मेंशन करता है वैदिक गॉड्स इंद्र, वरुण, मित्र और टू नस्त्यास को, ठीक है। सो बेसिकली ये भी जो है जो इंस्क्रिप्शन है उसके बारे में और भी चीजें जो है यहाँ पे बताई गई है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इंस्क्रिप्शन जो यहाँ पे बताता है कि आर्यंस का मूवमेंट हुआ है ईरान से इंडिया, तो ये बोगास कोई जो है यहाँ पे सही आंसर है। बोगास कोई कहाँ है? टर्की में है। टर्की कैपिटल क्या है? टर्की कैपिटल है अंकारा। और टर्की को रिसेंटली जो है यहाँ पे ग्रे लिस्ट में कर दिया गया है एफ ए टी एफ की। तो एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में जो है यहाँ पे कर दिया गया है रिसेंट टर्की को भी, ठीक है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं द टर्म आर्यन डिनोट्स, तो जो टर्म है आर्यन ये क्या डिनोट करती है? तो आर्यन शब्द का अर्थ क्या है? एक ethnic group, a nomadic people, a speech group, a superior race. तो एक जातीय समूह, एक खान खानाबदोश लोग, एक भाषण समूह और एक श्रेष्ठ जाति। तो अगर आप देखोगे तो टर्म जो आर्यन है ना, इसका जो मेनली जो है एक बेसिकली आप इसको ग्रुप यहाँ पे कंसिडर कर सकते हो। तो आई स्पीच ग्रुप ये यहाँ पे होगा। तो आर्यन जो है यहाँ पे डिनोट करते हैं एक लिंग्विस्टिक ग्रुप, ठीक है। यहाँ पे एक रेस नहीं है ये, ये यहाँ पे एक ग्रुप है। तो जो वैदिक संस्कृत है वो यहाँ पे रिलेशनशिप बताता है मेजर लैंग्वेज जो यूरोप और एशिया के बीच में है, तो इसलिए इस आर्य शब्द का जो है एक भाषाई समूह जो है यहाँ पे दर्शाता है। तो स्पीच ग्रुप जो है यहाँ पे सही है, एक भाषाई जो है यहाँ पे समूह इसका सही आंसर होगा। तो आर्यन जो है यही डिनोट करते हैं।
नेक्स्ट अगर हम बात करें meaning of Arya in classical Sanskrit, तो आर्य का जो क्लासिकल संस्कृत में मीनिंग है, शास्त्रीय संस्कृत में आर्य का अर्थ जो है क्या है, ये क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है। तो ऑप्शन ए है believer of God, a hereditary caste, a believer in particular religion, a noble man. तो भगवान में आस्तिक एक वंशानुगत जाति, विशेष धर्म में आस्तिक एक नेक आदमी। तो आर्य जिनको यहाँ पे आर्य भी कहा जाता है, आर्य भी कहा जाता है, संस्कृत में ये आर्य आप देख सकते हो ऐसा लिखा हुआ है। तो ये एक इंडियन और ईरानियन नेम है, ठीक है, क्योंकि आर्यन हमने देखा है कि आर्य कहाँ से आए हैं, तो ईरान से जो है भारत की तरफ यहाँ पे आए हैं। और इसके बारे में हमको जो है बोगास कोई, तो बोगास कोई जो इंस्क्रिप्शन है वो यहाँ पे जो है इसके बारे में हमको बताता है। और बोगास कोई इंस्क्रिप्शन कहाँ है, तो ये टर्की में हमको देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे कि जो आर्य है इसका मीनिंग यहाँ पे क्या है, तो सबसे पहले आर्य को समझ लिया हमने कि ये इंडियन और ईरानियन जो है नेम हमको देखने को मिलता है। और इसका सिग्निफाइंगली जो मेनली जो मीनिंग है वो क्या होता है, तो ऑनरेबल होता है, ठीक है। तो एक नेक आदमी, अ नोबल मैन जो है, ये जो है इसका सही आंसर होगा। तो आर्य का जो मीनिंग होता है क्लासिकल संस्कृत में वो होता है अ नोबल मैन, एक नेक आदमी। तो ये जो है एक भारतीय और ईरानियन नाम है, ठीक है। तो ऑप्शन में आपसे ये भी दे सकते हैं कि इनमें से कौन सा नाम जो है भारत और ईरान के रूप में जो है यहाँ पे जाना जाता है, या मिक्स जो है बेसिकली ईरानियन नेम है, इंडियन और ईरानियन जो है नेम है। तो आपको जो है यहाँ पे ये देखना है कि ये आर्य जो है यहाँ पे सही आंसर होगा। ऑप्शन जो है आपको, क्वेश्चन जो है आपको एंशिएंट इंडिया के कंटेक्स्ट में पूछा जा सकता है, या वैदिक इंडिया के कंटेक्स्ट में, या वैदिक टाइम के कंटेक्स्ट में यहाँ पे पूछा जा सकता है। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें which among the following wrote on the original homeland of the Aryans, तो निम्नलिखित में से किसने आर्यों का मूल मातृभूमि पर लिखा है? तो ये जो है क्वेश्चन है हमारा। ऑप्शन है शंकराचार्य, एनी बेसेंट, विवेकानंद, बाल गंगाधर तिलक। तो शंकराचार्य, एनी बेसेंट, विवेकानंद और बाल गंगाधर तिलक जो है ये चार ऑप्शन है, इनमें से हमको बताना है। तो बेसिकली अगर आप देखोगे तो इसका सही आंसर होगा बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक जो है फेमस ऑथर रहे हैं और पॉलिटिशियन रहे हैं, और इन्होंने जो है होमलैंड ऑफ द आर्यंस जो है ओरिजिनल उसके बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है। बाल गंगाधर तिलक जो है एक बहुत ही फेमस फ्रीडम फाइटर रहे हैं, ये बात आपको पता है। और इनका जन्म जो है यहाँ पे बॉम्बे प्रेसिडेंसी में हुआ था। बॉम्बे प्रेसिडेंसी में जो है इनका यहाँ पे जन्म हुआ था रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट में। रत्नागिरी जो है बहुत ही फेमस है अपने आम के लिए। इसके अलावा बाल गंगाधर तिलक के बारे में अगर हम बात करें तो कमेंट बॉक्स में बताना कि बाल गंगाधर तिलक ने जो है दो न्यूज़पेपर यहाँ पे जो है चालू किए थे, बहुत ही फेमस जो है न्यूज़पेपर हैं इनके। तो नेक्स्ट बात करें, which among the following is not a characteristic of Rigvedic Aryan, तो निम्नलिखित में से कौन सा ऋग्वैदिक कार्यों की विशेषता नहीं है?
They were acquainted with horses, chariots and the use of bronze. Second option है they were acquainted with the use of iron. Third है they were acquainted with the cow which formed the most important form of wealth. Fourth है they were acquainted with the use of copper and the modern ploughshare. तो हिंदी में अगर हम देखें तो निम्नलिखित में से कौन सा ऋग्वेद आर्यों की विशेषता नहीं है? वे घोड़ रथों और पीतल के कामों से परिचित थे, वे लोहे के उपयोग से परिचित थे, वे गाय से परिचित थे जो धन का सबसे महत्वपूर्ण रूप है, वे तांबे के उपयोग और आधुनिक हल से जो है फल, अ, को जो है बेसिकली फल को जो है यहाँ पे परिचित थे, मतलब ये प्लग फील्ड को जो है यहाँ पे परिचित रहे हैं। तो इन सब में देखोगे तो ये घोड़ों रथों पीतल से जो है यहाँ पे परिचित थे, ये बिल्कुल सही है। वो लोहे के उपयोग से परिचित थे नहीं, क्योंकि यहाँ पे देखो यहाँ पे नॉट पूछ रहा है, ठीक है, नहीं है ना, विशेषता नहीं है पूछ रहा है, तो ये विशेषता नहीं है, लोहे के उपयोग से जो है वो यहाँ पे परिचित नहीं थे, तो ये जो है यहाँ पे सही आंसर होगा। तो ये जो है यहाँ पे सब सही होंगे, लेकिन ये जो है आंसर यहाँ पे गलत हो जाएगा। तो ये चीज़ जो है आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें which of the following Vedas is not a part of Veda three, तो वेदात्री जो है बेसिकली पहले उसको समझ लेते हैं। वेदात्री मतलब क्या होता है, तो पहले जो तीन वेदास रहे हैं उनको ज्वाइंटली यहाँ पे कहा जाता है वेदात्री, ठीक है। फिर जो लास्ट वेद है जो बाद में यहाँ पे ऐड हुआ, लेकिन उसमें जो है इसको मतलब उस वेद को इन वेदात्री में या ट्राई ऑफ वेदास में नहीं गिना जाता, तो वेदात्री को ट्राई ऑफ वेदास भी कहा जाता है, ठीक है। इन सब में अगर आप देखोगे तो इसका सही आंसर होगा अथर्ववेद, जो इसका पार्ट नहीं है। अब अथर्ववेद जो है ये यंगेस्ट है, मतलब सबसे नया है चारों वेदास में, इसलिए जो है ये वेदात्री में हमको देखने को नहीं मिलता, उसमें इसको इंट्रोड्यूस नहीं किया गया, ठीक है। तो इसी वजह से जो है अथर्ववेद जो है वेदात्री का यहाँ पे पार्ट नहीं है। अथर्ववेद सभी चार वेदों में सबसे छोटा है और वेदात्री की शुरुआत के समय जो है यहाँ पे मौजूद नहीं था। तो यहाँ पे ये भी पूछा जा सकता है स्टेटमेंट में कि वेदात्री की शुरुआत के समय क्या अथर्ववेद यहाँ पे मौजूद था या नहीं, तो इसके बारे में जो है आपको यहाँ पे कमेंट करना पड़ सकता है। तो अथर्ववेद जो है इसका सही आंसर होगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि अथर्ववेद जो है यहाँ पे ये ट्राई जो वेदात्री है और जो ट्राई ऑफ वेदास है, मतलब तीन वेदा जो रहे हैं सबसे पहले, उस समय जो है अथर्ववेद नहीं रहा है और अथर्ववेद जो है सबसे न्यू है, ठीक है। तो ये भी जो है आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट बात करें tri is the name of, so basically tri जो है अभी हमने बात करी तो ट्राई जो है यहाँ पे तीन वेदास से जो है रिलेटेड है, तीन वेद हमको देखने को मिलते हैं। तो कौन कौन से वेद हैं? सामवेद है, यजुर्वेद है, ठीक है, और अथर्ववेद है, नहीं अथर्ववेद यहाँ पे नहीं है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अथर्ववेद को बस यहाँ पे एक्सक्लूड कर लेना, तो तीन जो वेद है वो आपको याद यहाँ पे रह जाएंगे। नेक्स्ट बात करें in the Vedic period people called Panis were, तो वैदिक काल में पीपल जो है यहाँ पे पनीस जो किसको कहते थे, तो ऑप्शन ए है those who control trade, ऑप्शन बी है कैटल ब्रीडर्स, ऑप्शन सी है काउ हेड्स और डी है प्लगमैन। तो वैदिक काल में पनीस कहे जाने वाले लोग थे, वे जिन्हें व्यापार को नियंत्रित किया, पशुपालक और काउ हेड्स और हल चलाने वाले। तो बेसिकली अगर आप देखो तो पनीस जो है एक क्लास रही है मर्चेंट्स की, इसी को यहाँ पे पनी कहा जाता था, ठीक है। तो ये पनी जो है यहाँ पे इनको कहा जाता था, जो ट्रेड को यहाँ पे कंट्रोल जो है करते थे। और बेसिकली ये जो है आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। तो जो यहाँ पे गिल्ड्स का फॉर्मेशन हो जाता है, मतलब बहुत सारे जो मर्चेंट्स हैं वो मिलके यहाँ पे गिल्ड्स बना देते हैं और यहाँ पे ट्रेड और कॉमर्स जो है हमको देखने को यहाँ पे मिलता है। तो इनका जो है यहाँ पे कॉपरेशन हमको देखने को मिलता है। तो बेसिकली पनी है वो जो है जो यहाँ पे कंट्रोल जो कर रहे हैं ट्रेड को, तो वे जिन्हें व्यापार को नियंत्रित किया है, तो ये जो है यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करें which of the following river known as Parushni in Vedic period. तो वैदिक काल के समय निम्नलिखित में से कौन सी नदी जो है पुरुषनी के नाम से जानी जाती है, ये जाना जाता है। तो ऑप्शन है रावी, सतलज, ब्यास और चिनाब। तो इसके बारे में जो है आपको यहाँ पे जो है हमको देखना है। तो बेसिकली पुरुषनी के नाम से अगर आप देखोगे तो किसे जाना जाता है, तो पुरुषनी के नाम से यहाँ पे रावी को जाना जाता है। तो रावी जो है यहाँ पे सही आंसर होगा। और आपको पता है सतलज कहाँ से निकलती है, तो सतलज जो है यहाँ पे तिब्बत से निकलती है, ठीक है। तो तिब्बत से सतलज और इंदस जो है यहाँ पे तिब्बत से निकलती हैं। और 1960 में एक इंदस वाटर ट्रीटी भी हुई है जो भारत और पाकिस्तान के बीच में हुई, ठीक है। इसमें चिनाब, झेलम और इंदस का जो पानी है यहाँ पे पाकिस्तान यूज करता है और बाकी जो तीन रिवर बसती है रावी, ब्यास और सतलज, उसका पानी जो है यहाँ पे इंडिया यूज करता है। तो ये भी जो है आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें the Vedic river Kubha was located in, तो ये काफी इंपॉर्टेंट रिवर है वैदिक रिवर, जिसको कुभा के नाम से जाना जाता है। ये जो है कहाँ लोकेटेड है, तो ये जो है आपको बेसिकली अफगानिस्तान में देखने को मिलेगी। तो कुबा रिवर जो यहाँ पे संगलख रेंज जो है हिंदू कुश माउंटेन्स की अफगानिस्तान में, वहां से जो है ये इमर्ज होती है। तो ये हमको अफगानिस्तान में जो है देखने को यहाँ पे मिलती है। नेक्स्ट है the river most mentioned in early Vedic literature. तो वो रिवर के बारे में हमको बताना है। प्रारंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक उल्लेख जो है इसमें किस किस नदी का किया गया है, सर्वाधिक उल्लेखित नदी कौन सी है। तो ऑप्शन है सिंधु, सुतुद्री, सरस्वती और गंगा। तो देखो सबसे ज्यादा जो है सिंधु का यहाँ पे जो वर्णन है, सिंधु का जो सर्वाधिक उल्लेख है वो आपको देखने को मिलेगा। सिंधु नदी कहाँ से निकलती है, मतलब सिंधु जो है तिब्बत से निकलती है और इसको जो है इंदस नदी के नाम से जाना जाता है। तो मोस्ट प्रोमिनेंट रिवर जो है ऋग्वेद की वो है सिंधु, और ऋग्वेद की सबसे प्रमुख नदी कौन सी है, तो सिंधु जो है यहाँ पे हमको देखने को मिलती है। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है, ये एक इंपॉर्टेंट टेबल है, ऋग्वैदिक नेम और मॉडर्न नेम आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो सिंधु पुराना नाम है, ऋग्वैदिक नाम, और इंदस जो है नया नाम है। वितास्ता, वितास्ता क्या है, तो झेलम का नाम है, ठीक है।
और अक्सिनी क्या है? ये अक्सिनी जो है चिनाब का नया नया नाम है। पुरुषनी तो ये रावी का नाम है। विपास जो ब्यास का नाम है, ब्यास और विपास को आप यहाँ पे रिलेट कर सकते हो, ठीक है। तो बंगाली में अगर आप देखोगे तो बिपाशा बासु कैसे बोलेंगे? बिपाशा। और अगर आप मॉडर्न में देखोगे तो विपाशा, ठीक है। तो ब्यास और विपास को जो है आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, रिलेट कर सकते हो। शुतुद्री जो है यहाँ पे शुतुद्री, इसको सतलज के नाम से जाना जाता है, तो एस और एस शुतुद्री और सतलज, तो ये आप इजीली जो है यहाँ पे रिलेट कर सकते हो। फिर गोमाल और गोमाल, तो ये गोमती, ये भी आप यहाँ पे जो है यहाँ पे देख कर याद रख सकते हो इसको। कुरुमु तो कुर्रम, फिर दृशदवती तो ये घग्गर नदी को बोला जाता है, और सुवस्तु या स्वात नदी को जो है यहाँ पे कहा जाता है। तो मेनली सिंधु आपको याद रखना है, वितास्ता आपको याद रखना है, अक्सिनी आपको याद रखना है, पुरुषनी आपको याद रखना है, और विपासा जो है विपास आप इजीली जो है यहाँ पे ब्यास से रिलेट कर सकते हो, सुतुरी जो है यहाँ पे सतलज से रिलेट कर सकते हो, और गोमल और गोमल को जो है यहाँ पे गोमती से रिलेट कर सकते हो। तो ये था वीडियो जिसमें जो है हमने सेट टू कवर किया है चैप्टर टू वैदिक एज का, और इसमें जो है UPSC और स्टेट लेवल के जो क्वेश्चन है हमने डिस्कस किए हुए हैं। धीरे धीरे करके जो है और भी क्वेश्चन का लेवल जो है मैं यहाँ पे रेस करता जाऊंगा। तो I hope कि आपको जो यहाँ पे काफी कुछ जानने को मिला होगा। इसी के साथ ये था इस वीडियो का, सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।